Hello Friends, मेरा नाम है DHIRAJ KUMAR और मैं आप सब लोगों का स्वागत करता हूं इस क्लास में। आज का हमारा टॉपिक क्या है आप देख सकते हैं, जैसे स्लाइड में देख रहे हैं। आज का हमारा टॉपिक है यहाँ पर न्यू पैटर्न Coding Decoding, मतलब Coding Decoding हमारा आप आज का हमारा टॉपिक है। उसका जो न्यू पैटर्न आता है आपको पता है, जैसे कि आपका मेंस एग्जाम होता है तो उसमें मोस्टली क्या हंड्रेड परसेंट ही आपका अगर Coding Decoding पूछा जाएगा तो न्यू पैटर्न पे ही पूछा जाएगा। तो मैंने इसके देखो काफ़ी क्लासेस करवाई हैं, मैंने इसकी Concepts क्लास करवाई हैं और साथ में मैंने इसके क्वेश्चन हम सीरीज को हमारी कब क्वेश्चन की सीरीज चल रही है। तो आज पार्ट नंबर नाइन है। तो आज मेरे पास कितने क्वेश्चन है, तो देखो अभी तक हम दो दो क्वेश्चन कर रहे थे, आज मेरे पास सिर्फ एक, एक ही क्वेश्चन है। इसके पीछे रीज़न ये है, देखो जो आज का क्वेश्चन है ना वो थोड़ा आप कंपेयर करोगे प्रीवियस क्लास से, उसका मतलब कि जो लेवल है उसका थोड़ा सा लेवल हाई है, ज़्यादा नहीं है, थोड़ा सा हाई है। बाकी मैं आपको कराऊंगा तो बताऊंगा किस तरीके से उस जो आपको देखने में डर लग रहा होगा, अगर आप क्वेश्चन देखेंगे आई हाई है मतलब कि ईजी नहीं है, तो वो भी आप इजीली कर पाओगे। तो देखो हम सीधा क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ये देखिए हमारा ये टॉपिक का नाम है। तो देखो उससे पहले अगर आपको क्या कहते हैं पजल करनी है तो मैं इसके अंदर हंड्रेड प्लस पजल करा रहा हूँ बैंक PO एंड CLERK. आपको पता है बैंकिंग एग्जाम के अंदर आजकल पजल बहुत आती है, प्री के अंदर खासकर, मेंस में तो आती ही आती है, तो वो पी प्री में आती है। तो इसके लिए मैं आपके लिए स्पेशल सेशन डिज़ाइन करा है हंड्रेड प्लस, मतलब कि इसके अंदर सिर्फ प्री लेवल की होगी, मतलब प्री और प्री से प्लस, मतलब प्री से जो ज़्यादा हाई पूछ सकता है। अगर मेंस की पजल करनी है तो आप मेंस के लिए मेरा YouTube चैनल पे जाना, वहाँ प्लेलिस्ट खोलना, मेंस लेवल करके पजल लिखी पड़ी है, वहाँ पर देख लेना। तो देखो क्वेश्चन आता है हमारा, ये क्वेश्चन है, देखो ये क्वेश्चन है। तो आपको क्या करना है, देखो अभी तक जो मैंने लॉजिक कराया है उन्हीं लॉजिक को फॉलो करके इस क्वेश्चन को सॉल्व करना है। पर आप देखोगे इस बार क्या करा है, देखो जैसे कि इसने मैं एक वर्ड मैं ले लेता हूँ, जैसे कि ये मतलब कि एक कोड लेता हूँ, इसमें क्या लिखा है देखो इस बार इसने लेटर भी लिया है और इस बार इसने नंबर भी लिया है, इस बार इसने सिंबल भी लिया है। अभी तक हम क्या कर रहे थे, देखो जब हमने पहली क्लास करी थी तो उसमें क्या था, पहली क्लास में शायद मैंने नंबर नंबर पे कुछ क्वेश्चन कराए थे, फिर मैंने लेटर पे कुछ क्वेश्चन कराए थे, फिर मैंने मिक्स कर दिया था नंबर लेटर और फिर नंबर सिंबल मिक्स करा था। अब इसने क्या करा, इसने तीनों दे दिए हैं, तो इसको घबराना नहीं है। देखो आपको वन बाई वन जो मैंने अभी तक लॉजिक बताया, आपको पता है लॉजिक मैं आपको हर क्लास में भी बताता हूँ क्वेश्चन कराते समय, और मैंने दो क्लास भी करवाई है लॉजिक की, उसमें सिर्फ लॉजिक लॉजिक है, तो उसको देख लेना। और बाकी आप क्लास कर रहे हो तो इससे होगा। तो क्या करना है, वीडियो को पॉज करो आप दो से तीन, तीन मिनट या चार मिनट जितना भी आप कर सकते हो, फिर इसको खुद दिमाग लगाओ कि भाई क्या लॉजिक फिट बैठ रहा है। और आपको लॉजिक कैसे करना है, सबसे पहले मान लो आप नंबर ले रहे हो तो नंबर का ही करना, उसके बाद अगर आप मान लो लेटर ले रहे हो तो लेटर, ये अलग अलग नहीं, एक साथ एक साथ नहीं, अलग अलग लेना है, फिर सिंबल ले रहे हो तो सिंबल, तो इस सब में अप्लाई करना। तो देखो आप वीडियो पॉज करो, तो आई होप आपने इसको सॉल्व कर लिया होगा। वीडियो पॉज करके देखो, अब मैं बताता हूँ। देखो अगेन मेरे पास ये कर क्या कहते हैं, कुछ वर्ड हैं, क्या दिखा, नेम अगेन सम दिल्ली, इसी तरह से एग्जामिनेशन, कंजिक्यूटिव नंबर्स, हेल्थी, तो ये है तो वर्ड, और इनके नीचे कोड है। देखो हो सकता है जो इसका कोड है वो इसी के नीचे हो, हो सकता है, पर हंड्रेड परसेंट नहीं हो सकता है दिल्ली का कोड ये वाला भी हो, ये वाला भी, ये वाला भी, आगे पीछे भी एग्जामिनेशन में देता है वो, तो आपको कहीं पर भी हो सकता है। अभी मुझे नहीं पता इसके अंदर कहाँ दिया है, मैं आपके सामने ही, मतलब कि आपके साथ साथ ही लॉजिक फाइंड करूँगा। देखो मैंने बताया था कभी भी आपके सिंबल आ जाते हैं, क्या कहते हैं वर्ड में, ठीक है, तो सबसे पहले हम सिंबल को करते हैं सॉल्व, पर उसकी कंडीशन होती है, अगर सिंबल दो दे रखे हैं तो हमारे लिए ईजी पड़ता है। देखो सिंबल कितने हैं, देखो देखो यहाँ पे at the rate, percentage, at the rate, at the rate, percentage, फिर एट द रेट आया, फिर यहाँ परसेंटेज आया, फिर एट द रेट। तो मेरे पास सिंबल कितने हैं, मेरे पास दो सिंबल है, एक तो मेरे पास परसेंटेज है, एक एट द रेट है। तो देखो मैंने लास्ट क्लास में भी बताया था, शायद देखते हैं वो लॉजिक मतलब कि आपका मैच होता ही नहीं होता। अगर आपके दो सिंबल दिए हैं तो सबसे पहले आप वो क्या करता है, सबसे पहले उसका कॉमन, जो सबसे कॉमन मेथड होता है कि अगर हमारा वर्ड मान लो किसी कंसोनेंट से स्टार्ट है तो उसके लिए मान लो ये दे दिया, या ये इन दोनों में से एक दे दिया, अगर वोवल से स्टार्ट हो रहा है तो दूसरा दे दिया, ये होता है। अगर ये चेक नहीं होता तो फिर हम दूसरा करते हैं, एंड वाला वर्ड देखते हैं, आपका सेम जैसे एंड वोवल से हो रहा है ऐसी एंड आपका कंसोनेंट से। तो अभी मैं पहले लॉजिक पे ही चलता हूँ। तो मेरे पास देखो क्या है, ये देखो ये वर्ड है मेरा नेम, तो किससे कंसोनेंट से स्टार्ट हो रहा है, तो मैंने मान लिया कंसोनेंट फिलहाल इसने एट द रेट माना है, तो मैंने यहाँ पर लिख दिया साइड में एट द रेट के लिए कंसोनेंट। और देखो अगेन है, अगेन अगेन किससे, ए से, वोवल से, तो वोवल के लिए मैंने मान लिया इस तरीके से वी लिख दिया परसेंटेज। अब देखो ये लॉजिक मैं पूरी लाइन में चेक करूंगा, इसमें देखो सम के लिए किसके किससे आ रहा है, कंसोनेंट से एट द रेट, ठीक वो भी मैच हो रहा है। फिर दिल्ली में डी कंसोनेंट ये ठीक है। अब देखो एक लाइन आपकी हो गई चेक, तो ये लॉजिक है। पर अगर इस लॉजिक को आप तभी पूरा मानोगे जब ये तीनों आगे जितनी भी लाइन दे रखी है, मान लो यहाँ दो दे रखी है, बाकी कितनी भी लाइन हो सब में आपका कंडीशन फुलफिल हो जाए। अब देखो मैं यहाँ देखता हूँ एग्जामिनेशन ई से स्टार्ट हो रहा है, ई के लिए परसेंटेज, तो देखो यहाँ पर भी ई के लिए परसेंटेज था, यानी कि ई मतलब वोवल के लिए, तो ये वोवल के लिए, यहाँ वोवल से नहीं हो रहा तो एट द रेट आना चाहिए, ठीक है। नंबर के लिए एट द रेट, ठीक है, नंबर मतलब कि कंसोनेंट के लिए एट द रेट. एंड है, एंड क्या है, वोवल है कंसोनेंट है, ये दोनों जगह एंड दिया आपका, वोवल है तो परसेंटेज आ गया, नन कंसोनेंट है तो at the rate balance consonant है तो एट द रेट, तो मतलब ये मेरा पूरा मैच हो गया। मेरे को सबसे पहले किसका लॉजिक मिल गया, क्या कहते हैं सिंबल्स का। आप साइड में पेपर में लिख लेना सिंबल्स के लिए इस तरीके से, अगर आपका वी कर देना है कुछ पूरा लिख देना, वोवल आया है तो इसने लिया है परसेंटेज, कंसोनेंट आया है तो कंसोनेंट के लिए क्या लिया है इसने एट द रेट, तो ये मैच हो गया। देखो अभी इस तरीके से मैच हो गया तो हमें सिंबल मिल गए। तो ये अब देखो क्वेश्चन को आप डरना नहीं कि तीन तीन दे रखे हैं तो तीन से कोई मतलब नहीं, हम एक एक वन बाई वन सॉल्व करेंगे। अब देखो मैं नंबर को लेता हूँ, आप चाहो तो लेटर भी ले सकते हो, कोई फ़र्क नहीं पड़ता। तो मैं देखो यहाँ पर नंबर लिया मैंने, नंबर देखो आप ऑब्जर्व करो, नंबर पाँच चौदह पाँच नौ चौदह पाँच उन्नीस पच्चीस चार बारह पाँच पाँच। देखो जब भी आपके नंबर मैंने बताया था नंबर आपके छब्बीस से कम हो, मतलब कि जो उनका नंबर है छब्बीस से कम हो, मतलब एक से लेकर छब्बीस तक हो, तो सबसे पहले हमारे माइंड में क्या हिट होना चाहिए, हो सकता है कि वर्ड के अंदर कोई इसने क्या कहते हैं लेटर की स्पेसिफिक वैल्यू ले, ले ली हो, तो वही चेक करेंगे। देखो अभी तो हमने जब सिंबल चेक करे थे तो इससे तो हमें पता चल गया अगेन का कोड यही है, इनका ये कोड यही है, एग्जामिनेशन का कोड यही है, इसका यही है, तो वोवल के वोवल के सामने आ रहा था, मगर इन दोनों का तो हमें पता नहीं है, तो ये हो सकता है आगे पीछे हो जाए। तो अभी हम वोवल से जो वोवल से स्टार्ट हो रहा है ना बट उसको चेक करेंगे, क्योंकि हमारे पास श्योर है, क्योंकि अगेन का कोड मेरा देखो किससे चालू हो रहा है, वोवल से, और उसके लिए परसेंटेज, यहाँ पे वोवल परसेंटेज, यहाँ देखो ये है, यहाँ दोनों अलग हो सकता है, पर मैं यहाँ वाला ले लेता हूँ क्योंकि यहाँ पर एक ही वोवल है। तो देखो चेक करने का क्या तरीका होता है, देखो फोर्टीन है, आपका फोर्टीन पता होना चाहिए किस प्लेस वैल्यू पे आता है। आप सबको पता होगा एन की प्लेस वैल्यू फोर्टीन होती है, तो सबसे देखो अगेन वर्ड में एन कहीं आ रहा है, देखो एन है, हो सकता है। अब क्या करना है, अब एग्जामिनेशन में जाओ, एग्जामिनेशन में फिर देखो फोर्टीन लगा एन लास्ट आ रहा अभी, एंड में जाओ, एंड में क्या है डी, तो डी की प्लेस वैल्यू चार और एल की वैल्यू आ रहा, तो मतलब अभी तो मेरी कंडीशन सारी सेटिस्फाइड हो रही है कि मतलब नंबर मेरा कैसे आ रहा है, लास्ट लेटर का प्लेस वैल्यू उसने ले लिया। अब मैं इसको क्रॉस वेरीफाई सब में करूँगा जल्दी जल्दी। देखो नेम है, इसमें पाँच है ई, ठीक है, सब में ई मतलब लास्ट का पाँच, आई का नौ आ गया, ठीक है, ये चेक हो गया था। कंजिक्यूटिव में ई पाँच, नंबर्स में एस, एस का आपको पता ही है, एस का नाइनटीन होता है। हेल्थी में, हेल्दी में क्या होता है वाई, ये तो कॉमन है पच्चीस। डी का ये मैंने चेक कर लिया, ये भी चेक कर लिया, ई का पाँच आ गया, ई का बी, ई का फिर पाँच आ गया। तो मतलब मुझे लॉजिक मिल गया कि जो नंबर इसने लिया है ना, नंबर इस तरीके से लिख लेना रफ पेपर में, नंबर लिया है लास्ट मतलब वर्ड है जो वर्ड, वर्ड के लास्ट लेटर का प्लेस वैल्यू उसने लिख दिया, तो ये भी ईजी हो गया। अब देखो हमारे पास नंबर मिल गया, सिंबल मिल गया, अब क्या मेरे पास बचा है, आप मेरे पास बचा है आपका लेटर। तो लेटर के लिए अगेन जैसे मैंने नंबर में लॉजिक बताया था सेम करना है, तो मतलब आपको देखना है, इसमें तो देखो कोई दिक्कत ही नहीं, एम ये जेड दे रखा है, तो आप सबसे पहले ना देखो एम देखो, एम इसी के लिए आएगा, अभी तक हमको सब सारा पता चल गया, सामने सामने ये सामने ही आ रहा है ना, इस तरीके से नंबर भी पता चल गया था। आप अगेन का ले लो फिर से, अगेन का तो हमारा फिक्स ही है। तो देखो इसके में देखो जेड कहीं आ रहा है, तो मैंने देखा जेड कहीं नहीं आ रहा, तो मेरा लॉजिक फेल होगा कि हो सकता है किसी वर्ड में स्पेसिफिक लेटर का प्लेस वैल्यू लिया हो, तो इसको छोड़ दो। तो अब देखो मैंने बताया था जब मैंने आपको कई पहले क्वेश्चन कराए हैं, तो दूसरा मुझे लॉजिक देखना होता है कोई इसका अपोजिट दे रखा हो। देखो जैसे अपोजिट का मतलब है, जैसे ए का अपोजिट क्या होता है जेड, ये तो सबको पता है, हो सकता है इसने जेड किसी का अपोजिट लिया हो, और जेड किसका अपोजिट होता है ए का, तो मुझे मिल गया ये देखो ए का अपोजिट जेड। अब मैं सब में चेक कर लूँगा, सारे में फॉलो हो रहा है। देखो एन का अपोजिट क्या होता है एम, फॉलो हो रहा है, एस का अपोजिट एच होता है, डी का डब्ल्यू, ई का वी होता है, सी का एक्स होता है, एन का एम होता है, एच का आपको पता है एस होता है, ए का तो कॉमन है जेड है, ए का जेड देखो फिर आ गया, एन का एम आ गया, बी का वाई आ गया। तो मुझे देखो ये क्वेश्चन भी इजीली सॉल्व हो गया, तो मुझे सारे लॉजिक मिल गए। अब मेरा लेटर का लॉजिक क्या बोला, क्या पता चला फर्स्ट लेटर का वर्ड में फर्स्ट लेटर का अपोजिट ले दिया है उसने। तो देखो जब ये मुझे मिलता है, देखो अब मेरे को कितनी, कितना ईजीली ये क्वेश्चन सारा सॉल्व होगा। देखने में तो देखो इसमें तीन तीन थे, पर आप one by one step by step करोगे तो इसी तरीके से देखो इस तरीके के क्वेश्चन है ना, ये मेंस में, मतलब अब हमारे जो क्वेश्चन स्टार्ट हो गए वो मेंस के हो गए हैं। मेंस के कह सकते हो आप, क्लरिकल लेवल से भी मैंने स्टार्ट करें, इसको आरआरबी क्लर्क का बता सकते हो, आरआरबी क्लर्क में ही आएगा ऐसा। बाकी मैं धीरे धीरे और क्वेश्चन कराऊंगा ना, उसमें लॉजिक बढ़ता जाएगा। तो ये सारे मेंस के क्वेश्चन है। तो देखो अब क्या करना है, अब आपका लॉजिक मिल गया आपको मेंस में, तो आपको टाइम काफ़ी अलॉट होता है, तो आपने रफ सीट मिली होगी, उसमें सारे लॉजिक लिख लिए होंगे। जैसी लॉजिक एक एक मिलता जाए उसको लिखते जाए ताकि भूल भूले ना उसको। तो मैंने जैसे सारे लॉजिक लिख लिए होंगे अपनी रफ सीट पर। तो अब मैं चलता हूँ आगे। अब देखो जो लॉजिक मिला अब वो इसी में लगाना है, बोथ है। तो क्या था देखो, सबसे पहले आपने लिखा होगा आपके साथ सामने सीट में, रफ सीट में। तो अगर वर्ड मेरा किससे स्टार्ट था, कंसोनेंट से, तो उसने क्या लिया था, देखो मैं देख लेता हूँ, फिर मुझे याद नहीं है इस टाइम। कंसोनेंट से था तो इसने लिया था आपका हैश, ये लिया था, ये एट द रेट लिया था, ठीक है। ये तो मेरा कंसुम वो आ गया, क्या कहते हैं, सिंबल। तो अब देखो at the rate, at the rate कहाँ पर है, यहाँ पर है, यहाँ पर, बाकी आप काट दो, ये कट गया, दो में से इन्हीं में से होगा। अब मेरा इसने क्या लिया था, क्या कहते हैं, नंबर लिया था। नंबर में तो अब आपको याद है जो लास्ट है, लास्ट वर्ड में लास्ट लेटर है उसकी प्लेस वैल्यू ले ली थी शायद, हाँ यही था। तो इसका एच का प्लेस वैल्यू एट होता है, तो एट आना चाहिए। देखो यहाँ पर भी एट है, अभी तक दोनों सही है। और लेटर कैसे लिया था, फर्स्ट लेटर है ना, फर्स्ट लेटर में मतलब फर्स्ट वर्ड का जो लेटर है बी, इसका अपोजिट क्या होता है, जेड। तो ये मेरा कोड होगा Z eight at the rate. देखो है कहीं जेड, ये देखो ये रहा Z eight at the rate. देखो ये ऑप्शन नंबर, ये देखो एक मिनट शायद गलत हो गया, बी था, हाँ बी था, एक मिनट बी था ना, तो बी का उल्टा तो वाई होता है ना, ठीक है, थोड़ा कन्फ्यूजन हो गया। देखो इसी तरीके से कन्फ्यूजन होता है कई बार एग्जामिनेशन में। देखो ये है मेरा, आगे चलते हैं। आपके सामने कोड लिखा होगा तो गलत नहीं होगा, मेरे सामने कोड नहीं लिखे हैं तो इसलिए कन्फ्यूजन है थोड़ा सा। फिर देखो आगे, आगे चलते हैं। देखो विच है, विच किससे स्टार्ट हो रहा है, कंसोनेंट से। कंसोनेंट के लिए इसने लिया था अगेन एट द रेट, ठीक है। नंबर क्या था, लास्ट लेटर का प्लेस वैल्यू एच का होता है एट, और आपका जो बचा लास्ट में क्या कहते हैं लेटर, लेटर में क्या करा था, फर्स्ट लेटर का अपोजिट लिया था। देखो डब्लू का अपोजिट क्या होता है, डब्लू का अपोजिट होता है डी, तो यह होना चाहिए D eight at the rate है। देखो कहीं है ये, देखो डी इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, इसमें नहीं है, ये होगा, तो ये ऑप्शन नंबर डी मेरा है, ठीक है। अब आगे चलता हूँ, क्वेश्चन नंबर थ्री में देखता हूँ। देखो फॉलोइंग है, फॉलोइंग में वर्ड किससे स्टार्ट हो रहा है, कंसोनेंट से। अगेन कंसोनेंट से है तो आप क्या लोगे, एट द रेट लोगे। तो एट द रेट कहाँ पर है, इन दोनों में, तो इनमें नहीं, इसको हटा दो। और फिर हम देखेंगे नंबर क्या ले लिया था, लास्ट लेटर का प्लेस वैल्यू, जी का प्लेस वैल्यू आपको पता है सात होता है, ठीक है। और लेटर कैसे लिया था, फर्स्ट का अपोजिट, एफ का अपोजिट क्या होता है, यू होता है, हाँ यू ही होता है। ये देखो ये आएगा यू सेवन, एक मिनट मैं देख लेता हूँ यू का अपोजिट तो जी का प्लेस वैल्यू क्या होता है, जी का सेवन होता है, तो ये आना चाहिए U seven at the rate, U seven at the rate है, तो देखो इसमें मिसप्रिंट है, ये वाला आंसर होगा इसका। यहाँ पर सेवन कर देना इस तरीके से, या यहाँ पर यू कर देना। आगे चलते हैं, ये देखो यहाँ पर सेवन आना चाहिए। आगे चलते हैं, देखो कंट्री है, कंट्री में क्या करना है, देखो अगेन वर्ड किससे स्टार्ट है, कंसोनेंट से। कंसोनेंट के लिए at the rate, at the rate तो देखो इधर नहीं है, इधर नहीं है, ये दो तो होगा नहीं। अब देखो इसका नंबर क्या था, लास्ट का प्लेस वैल्यू, वाई का प्लेस वैल्यू होता है पच्चीस, तो पच्चीस आना चाहिए। और देखो सी का अपोजिट क्या होता है, सी का अपोजिट होता है लेटर एक्स, तो एक्स पच्चीस एट द रेट, तो ये वाला आंसर है। ये देखो इसमें आंसर दिया। अब लास्ट मेरा ओवरऑल, ओवरऑल में देखो वर्ड किससे स्टार्ट है, लेटर से कंसोनेंट से, मतलब कि वोवल से कंसोनेंट से, वोवल से तो वोवल के लिए क्या लिया था, परसेंटेज लिया था। और फिर और नंबर कैसे आया, लास्ट का अपोजिट एल, मतलब लास्ट का प्लेस वैल्यू, एल का प्लेस वैल्यू होता है बारह। और और लेटर कैसे आया था, फर्स्ट मतलब वर्ड में जो फर्स्ट लेटर है उसका अपोजिट क्या होता है, ओ का अपोजिट मुझे पता है एल, तो ये होना चाहिए। एल बारह कहीं दे रखा है, देखो इधर नहीं है, इधर नहीं है, इधर नहीं है, ये देखो एल बारह परसेंटेज, ऑप्शन नंबर डी। देखो इस तरीके से ये आज का हमारा क्वेश्चन एंड होता है। आई होप आप लोगों को पसंद आया होगा। अगर ये पसंद आया तो मेरा YouTube चैनल है, इसको सब्सक्राइब कर ले, और अगर इसका पीडीएफ चाहिए तो ये Telegram चैनल है, यहाँ से ले लेना। तो देखो आज की क्लास में ये क्वेश्चन काफ़ी अच्छा था, मतलब मेंस के क्वेश्चन हमारे स्टार्ट हो गए हैं। ये सबसे ईजी मेंस में था इसका लॉजिक, फिर हम इससे और हाई पर जाएंगे। तो यहीं पर एंड करते हैं इस क्लास को। मैं अगली क्लास में मिलता हूँ एक नई मतलब Coding Decoding की नई क्लास के साथ।